महराज दिवाली में लाइट लेने का सोच रहा है तो आए ना दिलवा देंगे तो आए आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं और चलते हैं पटना के चांदी मार्केट और आज अपने घर को डेकुरेट करने के लिए लाइट लेने के लिए कि लाइट लगेगा तभी तो दिवाली के मजाएगा गाईज तो जैसे हम है ताली मोर्ग के पास पहुंचते हैं तो देखते कि अग्यों में यह इतना सारा पूलिश और ये बित्रू बच्चे सब अपना बुरिया बिस्तर उठा के अपना घर को जा रहा है धिवाली मना निकली गईज और हम पहुंच जाते हैं अपने गंतव्य अस्तान पे यानि कि बुधापर की पैस और वहां पे बाइक लगाने के जोगार दिखते हैं और बाइक लेगाने के बाद हम चले जाते हैं चांद्नी मर्केट इस चंद्नी मर्केट में आपको सजाने के हर एक चीज मिलेगा लाइट से लेके जूमर तक वैसे जूमर से मुझे ए गन यादा गिया में अधर भात मनोश लगरे हो मत कुणुआने तोबा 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 थारा मूठ खनाप कर दो आधार आगा ए जैसे हम के या के आप आप के बार्गुरिंग करना बहुत जरूरी और आप मुझें गए मैं गरीब हूँ तो चांदनी मार्केट में हमें कई सारे लाइट देखने के बाद हमारी नजर पड़ती है जूमर की तरफ यह काफी जदा खुबसूरत लग रहे थे मगर यह जूमर के लिए मुझे बड़ा सा घर लेना पड़ा जो कि मैं अभी बिल्कुल नहीं ले सकता तो यह दिखें गईज दिल और तारी के अंदर भी लाइट जल रहा है इसका डाम जहें डाइस सो रुप्या है और यह चैलिंज लाम तेइन आप लोग ने कभी दिखा है किया ने दिखा है हमको कमेंड में जरू कर देगा वैसे इसका डाम जो है गाईड दूई सो रुप्या ह यहां का जूमर बहुत बहुत बेमिशाल है और गाइज चांदी मार्केट में भीर ज्यादा हो नहीं कारण गाइज हम बहुत ज़्यादे थक गिये थे और एक बैठी है तब ही अचानक से में दिखा देता है एक भेल पुरी वाला तो और के था हम लोग ने भाईया को बोला क होगा कि भाईया के पास Online लेनी की सुखा नहीं थ urine की सब्षेट ऊmm इन मिल नहीं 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 को सब्सक्राइब आता dużo प्सक्राइब काभी यहां मैं अए पीले पीले ओमर राचा अब बहुत मनुष्ट लगे रहे हैं तो बात तो बात थाड़ा मूठ रफ अर भाई यह भी डिशली पेमेंट लेते हैं और भाई इस के नर्ड़ देते हो करते कि पेमेंट वाकर दीजिए और हम लोगी पेमेंट वाकर के धाइस से उधर से निकल जा हैं हमें जरूर कमिन में बताइए गया अब थोरसा चायों पी लेते हैं चाई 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 है को पीली के चाई दे रहा है दे अब भाईया धोका चीया है